Hello everyone, welcome to my channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। दोस्तों आज मैंने इंडेक्स लिया है दोस्तों nifty 50 और bank nifty. इसके अंदर मैं आपको ऑप्शन चेन के बेस पे आपको कहाँ इसको पुट बाय करना चाहिए, कॉल बाय करना चाहिए, आपको कॉल कहाँ सेल करे, पुट कहाँ सेल करे, आगे चल के वीडियो में आपको बता दूंगा दोस्तों। और मैं दोस्तों इसके अंदर कल के लिए आपको nifty और bank nifty में टारगेट्स भी बता दूंगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। आप मेरे YouTube channel के लिए नए हो तो मेरा YouTube channel subscribe करें। आप मेरे telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं for intraday live tips and stock market updates के लिए। दोस्तों आज के दिन यानी 8 जून 2020 आज मंडे है दोस्तों। आज के दिन nifty 50 करंटली ट्रेड कर रहा है 10,167.45 पैसा के पास। आज इसके अंदर हम लोग डे हाई देख सकते हैं 10,326.75 एंड इसका डे लो है दोस्तों 10,120.25। दोस्तों ये मूवमेंट इसके अंदर बहुत छोटा है आज के दिन के लिए तो दोस्तों इंट्राडे में और इसके अंदर पॉइंट्स बन सकते थे, पर हम लोग nifty 50 शेयर्स को देखें तो वैसा नहीं दिख रहा था आज के दिन, क्योंकि मैंने अपने telegram channel में इंटीमेशन दे दिया था साढ़े दस बजे की कि nifty और bank nifty सून यानी जल्दी में ब्रेक होने वाले थे। और अब मैंने जब इंटीमेशन दिया था 11 बजे के अंदर यानी आधे घंटे के अंदर उसके अंदर फ्लैट बेसिस पे मूव होना स्टार्ट चालू हो गया था और साढ़े बारह बजे nifty ब्रेक होके हम लोग को लाइटली नेगेटिव बेस पे जाके फिर पॉजिटिव पे आके रुका है दोस्तों आज के दिन के अंदर ही अंदर। दोस्तों इसके अंदर मैं ऑप्शन चेन का सपोर्ट लूंगा दोस्तों आप लोगों को टिप्स देने के लिए। और इसके अंदर एक हफ्ता एक्सपायरी है दोस्तों, यानी 11 जून को nifty 50 और bank nifty का एक्सपायरी है दोस्तों। मैं उसके ऊपर भी आपको ऑप्शन चेन के बेस पे आपको समझा दूंगा कि आप पुट कहाँ बाय करें, कॉल कहाँ बाय करें, क्योंकि दोस्तों पुट और कॉल के अंदर ऐसा सिचुएशन होता है कि हम लोग 300 से लेके 500 के पॉइंट्स के अंदर ही इसके अंदर हम लोग ट्रेड कर सकते हैं ऑप्शन चेन के हिसाब से। अब देखें तो फ्यूचर्स के अंदर। चलिए दोस्तों आगे बढ़ता हूं, मैं आपको ऑप्शन चेन बेसिस पे कहाँ पुट बाय करे, कहाँ कॉल बाय करे आपको बता दूंगा। देखिए दोस्तों मैं आपको ऑप्शन चेन पे लेके आ गया हूँ। देखिए दोस्तों जो मैंने स्क्रीनशॉट निकाला है मेरे को यहाँ तक ये इंपॉर्टेंट दिखा है, क्योंकि इसके अंदर ही ओपन इंटरेस्ट बहुत चेंज हो है। आप पुट के साइड भी देख सकते हैं दोस्तों, ये पुट का साइड है, आप ये देख सकते हैं ये कॉल का साइड है। दोस्तों जब कॉल बाई करते हैं, जब अपर साइड यानी अपर ट्रेंड मार्केट जाता है तो आपको प्रॉफिट होगा। जब आप पुट बाई करते हैं तो जब मार्केट डाउन साइड मार्केट यानी इंडेक्स जो नीचे जाता है तो जब आपको प्रॉफिट होगा। पर आप देखिए दोस्तों आप पुट बाई करना चाहें तो आज के लिए लेवल्स बहुत अच्छे थे दोस्तों, पर आज के दिन वो लेवल्स को ये जा ना सका, क्योंकि इसके अंदर हम लोग आज देख सकते हैं जो मूवमेंट इसने बनाया है वो मूवमेंट के हिसाब से तो इसने और डाउन ट्रेंड मारना चाहिए था, पर उसने जो लेवल्स मैंने बता के अपने telegram channel में ब्रेक करवा ब्रेक होने के लिए मैंने बताया था, वो ब्रेक हो गया था दोस्तों। इसके लिए हम लोग, मैंने इसको तो 100 लेवल्स के लिए सेकंड ब्रेक रखा था, पर इसने लो बना दिया था दोस्तों 120.25 का पास। पर इसके अंदर आपको 1001 10100, आप देखिए इसके अंदर 10100 के पास देखिए दोस्तों, आप इधर भी देख सकते हैं ओपन इंटरेस्ट में चेंज भी होता है दोस्तों। आप देखिए इधर देखिए इसके अंदर बहुत ज़्यादा पुट पे भी देखिए, बाइंग पे भी देखिए, ये खरीदने वाले रहते हैं, ये बेचने वाले रहते हैं। आप देखिए कॉल बेचा तो पुट खरीदेगा, पुट बेचा तो कॉल खरीदेगा। मैं यानी दोस्तों जो बाई करते हैं वो इधर सेल करते हैं, जो कॉल में सेल करते हैं वो पुट वाले बाई करते हैं। ये दोनों के बीच में कॉन्ट्रैक्ट होता है दोस्तों। कॉन्ट्रैक्ट यानी इधर से आ, कॉल क्या लेके खरीदता है दोस्तों, यहाँ से ऊपर जाएगा तो ही खरीदेगा। पुट क्या समझ के बेचता है कि यहाँ से नीचे गिर जाएगा तो मुनाफा होगा, ये तो आप सभी को मालूम ही होगा। पर आप देखिए इसके अंदर 9800, यहाँ भी देखिए 9800 को भी बहुत ज़्यादा लोग इंटरेस्ट बता रहे हैं, पर मेरा लेवल्स होंगे दोस्तों आपके लिए। आप पुट बाई कर रहे हैं तो 9750 तक आप टारगेट लगा सकते हैं डाउन साइड यानी डाउन ट्रेंड टारगेट के लिए। अब कॉल बाई कर रहे हैं तो अब 10500 तक टारगेट लगा सकते हैं दोस्तों, क्योंकि दोस्तों मैं इधर बेसिस पे बता रहा हूँ। अब देखिए आप देखिए 10,500 के पास ही हम लोगों को ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा दिख रहा है। आप देख सकते हैं इसके अंदर 10,300 यानी 10,300 के पास भी हम लोगों को ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा दिख रहा है दोस्तों। दोस्तों ये तो हो गए मेरे ऑप्शन चेन बेसिस पे मैं आपको पुट कहाँ बाई करना चाहिए, कल कॉल कहाँ बाई करना चाहिए आपको बता दिया है। देखिए कॉल आप एक बार बाई कर लिए बाई कर ली कर लिए हैं तो आप 10,100 के पास आप कॉल सेल कर सकते हैं 10,500 एंड 10,350 के पास दोस्तों। आप पुट बाई कर लिए हैं तो आप पुट सेल कर सकते हैं दोस्तों। आप पुट कहाँ सेल करें, 10,100 के पास भी सेल करे हो, 10,150, 10,200 के पास भी सेल करे हो तो आप पुट बाई पुट बाई कर लिए हो तो सॉरी मैं सेल बता दे रहा हूँ, जब से मेरा माइंड में सेल ही आ रहा है। पुट बाई कर लिए हो तो 10,100 के पास, 10,300 के पचास के पास, तो आप दस हज़ार दस हज़ार के पास एक पुट सेल कर दीजिए और 9,900 के पास एक सेल कर दीजिए। आप last at least last target लगाइए 9,750 के पास। आप इसके अंदर देख सकते हैं इसके अंदर भी ज़्यादातर लोग ओपन इंटरेस्ट में देखिए ये वैल्यू भी इसके अंदर ज़्यादा है अकॉर्डिंग टू ये 9,200 ये वाले के अंदर भी। देखिए दोस्तों जो नज़दीक के टारगेट्स होते हैं वो बेस्ट होते हैं दोस्तों इंडेक्स के अंदर ट्रेड करने के लिए। मेरा तो इन्फॉर्मेशन इंडेक्स के अंदर इतना ही है।
देखिए दोस्तों, ये बहुत सिंपल ग्राफ है क्योंकि इसका मैं प्रीवियसली बात कर रहा हूँ। तो आप देखिए मार्च अप्रैल के महीने के बीच में आज के जो लेवल थे उसने जब ब्रेक किया था उसके बाद हम लोगों को ये जो पैनिक सिचुएशन था, कोविड नाइन्टीन का जो लॉकडाउन था, इसके अंदर बहुत सारे ट्रेडर्स के अंदर ट्रेड नहीं हुआ था। यानी अब मैं फिजिकली बात कर रहा हूँ, फिजिकली भी ज़्यादातर लोग ट्रेड नहीं कर पा रहे थे बाहर, उसके लिए इसके अंदर एक गिरावट देखिए, पर हम लोग इसके अंदर स्लो मूव देख सकते हैं। देखिए इसने जो जो गैप डाउन में gap up, gap down sorry gap up तो इसमें हुआ ही नहीं है, जो है गैप डाउन गैप डाउन में जो इसने ओपन किया था nifty पिछले तीन महीने के अंदर, तो उसके अंदर से आप देखिए आज के अंदर तक उसने पूरा गैप डाउन गैप डाउन को जो ओपन किया था वो गैप डाउन को क्लोज करते हुए चल रहा है दोस्तों स्लोली स्लोली। पर मैं कल के दिन आपको बता सकता हूँ कि अगले हफ्ता या दूसरे हफ्ते के दिन भी देखिए ये इसको क्लोज करेगा। यही हफ्ते के दिन क्लोज करा तो मैंने आपको टारगेट्स बता दिए हैं। 9750 के पास आप पुट बाई करके चल रहे हो। अगर ये क्लोज नहीं कर पाए तो देखिए दोस्तों मैंने आपको कॉल का भी ऑप्शन बता दिया है, कॉल बाई कर रहे हैं तो आप 10,500 के पास लगा सकते हैं। कहीं को तो ये नियरली एक टारगेट के पास अप मूव कर रहा है और इसने यही नज़दीक ही नज़दीक इसने क्लोजिंग और ओपनिंग करके चला था गैप अप में, जो nifty में जो तीन तीन महीने पहले हुआ था दोस्तों। आप देखिए ये मूवमेंट आने के लिए दोस्तों अभी बहुत टाइम है, पर ये मूवमेंट आएगा, अभी नहीं आएगा दोस्तों। इसके लिए मार्केट सेटल डाउन होना है, स्टॉक्स को भी कुछ अच्छे प्राइस में आना पड़ेगा। जब तक स्टॉक्स अच्छे प्राइस और अच्छा मूवमेंट नहीं बताएंगे nifty के अंदर हम लोग ये मूवमेंट नहीं देख सकेंगे दोस्तों। दोस्तों कल के दिन ये मेरे तरफ से इंट्राडे है दोस्तों, ये मेरा प्रिडिक्शन है। मैंने चार्ट एनालिसिस पे एनालिसिस करके आप लोगों के लिए टारगेट्स निकाला है दोस्तों। मैं भी यही टारगेट्स के ऊपर ट्रेड करता हूँ इंडेक्स के अंदर। आप चलिए आज के दिन आ जाते हैं। आज का दिन है दोस्तों एट्थ जून 2020, आज डे है दोस्तों मंडे। Nifty 50 करंटली ट्रेड कर रहा है ten thousand one sixty seven point four five. कल के दिन दोस्तों गैप अप में ओपनिंग इधर भी हुआ, आप देख लीजिए बाइंग साइड के लिए है दोस्तों। अपर ट्रेंड टारगेट है मेरा टेन थाउजेंड टू टेन और सेकंड टारगेट है ten thousand two fifty, third target है दोस्तों टेन थाउजेंड थ्री हंड्रेड। ये कल के लिए ओपनिंग साइड पे हुआ तो पॉजिटिव जाने लगा तो टारगेट है दोस्तों। ये डाउन ट्रेंड टारगेट है जो नेगेटिव जाने लगा है तो दोस्तों ten thousand one twenty five first target है, टेन थाउजेंड फिफ्टी सेकंड टारगेट है, nine thousand nine seventy five final target है दोस्तों। क्योंकि मैं ये हफ्ते के अंदर ऑब्जर्व करके चेन ऑप्शन चेन पे बेस करके कॉल्स पे पुट्स पे ओपन इंटरेस्ट कितना है, कॉल राइटिंग पुट राइटिंग कितना हो रहा है, उस पर मैं फोकस करके आप लोग के टारगेट्स निकाले हैं दोस्तों कल के दिन, और ये हफ्ते के अंदर भी ये टारगेट्स अचीव होते दिखेंगे आप लोगों को। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं nifty bank के तरफ। ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आप मेरा telegram channel को अब तक ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिए। मैं इसके अंदर आपको रेगुलर बेसिस पे लाइव मार्केट के अंदर intraday tips देता रहता हूं जो बहुत सक्सेसफुल रहते हैं। आप एक बार ज्वाइन कर लीजिए, पेपर वर्क कर लीजिए, आपको कुछ समझ में आ जाएगा। देखिए दोस्तों आपको एक एग्जाम्पल मैं दे देता हूँ। आज का दिन ही मैंने आपको बता दिया था, स्टार्टिंग वीडियो में बता दिया था कि मैंने अपने telegram channel में बता दिया था कि ये nifty और bank nifty ब्रेक करने वाला है जल्दी में। देखिए दोस्तों आप यहाँ प्रूफ देखिए टेन थर्टी को मैंने बता दिया था, बोला था पेशेंस रखिए इसके अंदर। अब देखिए no changes in Nifty going flat. देखिए दोस्तों ग्यारह ग्यारह बजे के पास मैंने बता दिया था फ्लैट जा रहा है, ब्रेक करेगा, पेशेंस रखिए। आप देखिए इसने साढ़े बारह बजे nifty ब्रेक कर लिया है। आप देखिए नेगेटिव बेसिस पे जाते जाते इसने रिटर्न ले लिया है दोस्तों पॉजिटिव साइड। आप देखिए दोस्तों ऐसे आपको बहुत अच्छे अपॉर्चुनिटीज मिलेंगे nifty 50 में ट्रेड करने, स्टॉक में ट्रेड करने। तो चलिए दोस्तों अपॉर्चुनिटी मिस कर मत करिए। डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक है दोस्तों टेलीग्राम का, आप ज्वाइन कर लीजिए। चलिए दोस्तों आ जाते हैं bank nifty के तरफ। दोस्तों आज का दिन है दोस्तों eight June Monday 2020। Bank Nifty currently trade कर रहा है 21,187 के आसपास। आज इसके अंदर डे है हम लोग देख सकते हैं 21,636 एंड डे लो देख सकते हैं 20,911.25। दोस्तों इसके अंदर ये मूवमेंट बहुत कम है nifty bank के अंदर, क्योंकि रेयरली हम लोग देख सकते हैं फोर से 5.5 तो रेयर है दोस्तों, फोर पॉइंट के पास जाके फिर से इसके अंदर रिटर्न आता है, क्योंकि ऑप्शन सेलर्स भी होते हैं दोस्तों जो ज़्यादातर सेलिंग पे डिपेंड करते हैं डिपेंड करते हैं। इसके लिए हम लोग को मार्केट रिटर्न आता हुआ दिखता है और थोड़ा बहुत मार्केट दोस्तों जो स्टॉक्स रहते हैं ना दोस्तों उस पर भी डिपेंड करता है, उसके अंदर बाइंग कैसा हो रहा है, सेलिंग कैसा हो रहा है। तो दोस्तों मैं भी एक ऑप्शन सेलर भी हूँ, ऑप्शन बायर भी हूँ दोस्तों, पर मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप लोगों को ऑप्शन बाई करे सेल करे, बस मैं आपको सजेशन दूंगा। ये पूरा मेरा प्रेडिक्शन है दोस्तों bank nifty के ऊपर। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं चार्ट एनालिसिस के तरफ एंड ऑप्शन चेन पे। मैंने चार्ट स्क्रीनशॉट निकाला है दोस्तों आपके लिए, जो लेवल्स बहुत इजी होंगे इंडेक्स के अंदर ट्रेड करने के लिए। कॉल बाई भी करे आप, पुट भी बाई करें, आपको प्रॉफिट होगा दोस्तों। वो कैसे मैं आपको बता देता हूँ। आप देखिए सिंपल सा ट्रिक है दोस्तों, ये ऑप्शन सेलर भी हो, ऑप्शन भी ऑप्शन बायर भी हो, जो लेके चलते हैं एक हफ्ते के अंदर। आज के दिन आप देखिए 21,187 के पास इसने रुका है। रेयरली आप देख सकते हैं 21,100 और 21,200 के पास इसने रुका है दोस्तों बीच के अंदर। तो मैं आपको कॉल बाई करने की सजेस्ट करूंगा 21,100 के पास और सेल करने की कॉल सेल करने की सजेस्ट करूंगा 21,500 के पास, क्योंकि आप देख सकते हैं इसके अंदर जो ओपन इंटरेस्ट चेंज हो रहा है रेयरली देखिए कल के दिन इसके अंदर ओपन इंटरेस्ट अलग ही चेंज होगा, तो इसके अंदर आप ज़्यादा डिपेंड कर सकते हैं। 21,500 देखिए ओपन इंटरेस्ट इधर ज़्यादा दिख रहा है कल एक दिन के लिए। तो मैं कल एक दिन के लिए सजेस्ट नहीं करूंगा, ये कल आप लोगों को मैं पूरे हफ्ते के लिए सजेस्ट करूंगा कि आप कॉल बाई कर रहे हैं तो देखिए कॉल बाई आप यहाँ करके चले और कॉल सेल यहाँ करें। तो आप पुट बाई करना चाह रहे हैं तो दोस्तों आप देखिए पुट के अंदर हम लोगों को कल के दिन ही आपको टारगेट जो मैंने आगे चल के देने वाला हूँ इंट्राडे के लिए, उसके अंदर वो टारगेट्स अचीव होते हैं तो आप उसके अंदर पुट बाई करके चले। कहाँ बाई करके चले आप देखिए कल वन कल ट्वेंटी वन थाउजेंड के पास आगे पीछे और ट्वेंटी वन थाउजेंड फिफ्टी के पास भी नीचे जाता हुआ दिखा आप लोगों को, तो आप इसके अंदर पुट बाई करके चल सकते हैं for the target of twenty thousand six hundred. क्योंकि आप देखिए ट्वेंटी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के पास जो ओपन इंटरेस्ट चेंज हो रहा है। अब देखिए पहले ट्वेंटी वन थाउजेंड के पास देखिए इधर two lakh seventy six thousand seven twenty पे ओपन इंटरेस्ट आप लोगों को चेंज होते हुए दिखता है। कल के दिन भी आप देखिए इसके अंदर ही आपको ज़्यादा से ज़्यादा पुट बाई होने को देख सकते हैं, क्योंकि आप देखिए इसमें आप कितना भी लॉट खरीद सकते हैं, एक दो तीन, आप आपके ऊपर डिपेंड करता है दोस्तों। पर मैं तो पुट बाई करने की तो ट्वेंटी वन थाउजेंड फिफ्टी के पास और उसके नीचे जाते रहे तो ही सजेस्ट करूंगा कि आप फिर से गौर करके सुन लीजिए और वीडियो को भी रिपीट करके देख लीजिए और लेवल्स को टारगेट्स को आप पेपर वर्क करिए। देखिए आपको अचीवमेंट डेफिनेटली मिलेगा, बाइंग साइड कॉल साइड पे तो मिलेगा आपको, पुट साइड तो भी मिलेगा। आप देख सकते हैं ट्वेंटी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के पास मैं आपको पुट सेल करने की सजेस्ट करता हूं दोस्तों। देखिए आप इसको रिटर्न आप देखिए अभी तो आप नीचे गए तो आप इन द मनी रहेंगे, नहीं तो आप रिटर्न जाने लगा तो आप नो मनी हो जाएंगे दोस्तों। बाई के पास भी ऐसा होता है। आप देखिए ट्वेंटी वन थाउजेंड के पास बाई कर लिए हैं कॉल को, आप ऊपर जाते हो देखो तो आप इन द मनी रहेंगे, नीचे जाते जैसा दिखा तो आप नो मनी रहेंगे दोस्तों। ये बस मेरा सजेशन है दोस्तों आप लोगों के लिए, बस मेरा प्रिडिक्शन है। देखिए दोस्तों मैंने जो लेवल्स आपको बताए हैं देखिए उसके नज़दीक नज़दीक ही आज इसने क्लोजिंग किया है bank nifty के अंदर। आप देखिए पर इसके अंदर जो गैप अप ओपन है उसका तो जाने को तो इसमें बहुत टाइम लगेगा दोस्तों, क्योंकि ये bank nifty का है। आप इधर देख सकते हैं वन डे चार्ट है दोस्तों। अब इधर देखिए जो इसने इधर मूवमेंट लेके जो नेगेटिव जाना स्टार्ट कर दिया, इधर ऑप्शन सेलर्स को तो बहुत बढ़िया प्रॉफिट हुआ होगा, पर इसके अंदर ज़्यादातर लोग कंफ्यूज होके हैं क्योंकि इसमें स्विंग करते हुए ट्रेडिंग ट्रेड स्टार्ट कर दिया है। अब देखिए इसके अंदर जब तक ये two thousand twenty two thousand levels को ब्रेक नहीं करेगा दोस्तों, जब तक हम लोग को इसके अंदर मूवमेंट आते तो हम लोग देख नहीं सकते, क्योंकि जो मूवमेंट आएगा जो बेस मिलेगा तो दो हज़ार ट्वेंटी टू थाउजेंड में ही मिलेगा इसको, यानी two twenty thousand sorry twenty two thousand के अंदर ही आपको मिलेगा। जब तक इसके अंदर यही मूवमेंट बनता हुआ मिलेगा दोस्तों। आप गौर करिए, वीडियो स्टार्टिंग से भी देखिए, आप nifty भी देखिए, bank nifty भी देखिए, क्योंकि कैंडल चार्ट के अंदर तो बस मैं इधर तक ही प्रिडिक्ट करके बता सकता हूँ, क्योंकि जो इसने ये ओपनिंग आप देखिए कंटिन्यू हम लोग को पिछले हफ्ता ग्रीन कैंडल से देखने को मिलेंगे, वो भी अच्छे ओपनिंग के साथ। पर अब देखिए इसने तो आज के दिन रेड कैंडल सूचना दे रहा था, पर आज के दिन इसने कहाँ तक गया था, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव परसेंट के पास गया था। सो दोस्तों नेगेटिव के पास, वो भी स्ट्रॉन्ग सेलिंग होने के कारण। पर हम लोगों को ये नेगेटिव जाता नहीं दिखा, फिर से बाउंस बैक मार के आज के दिन twenty one thousand one eighty seven के पास दिखा है दोस्तों। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं टारगेट्स की तरफ। ये मेरे टारगेट्स है दोस्तों कल के लिए मैंने आपको बता दिया था स्टार्टिंग में कॉल बाय करे पुट बाय करे आपको क्या करना चाहिए। आप वीडियो पहले से देखिए, अच्छा समझिए, पेपर वर्क करिए दोस्तों। आपको पुट के साइड भी अच्छा प्रॉफिट होगा, आपको कॉस्ट के साइड भी अच्छा प्रॉफिट होगा दोस्तों। आप पैनिक में आके हफ्ते के एक्सपायरी के अंदर मत निकाल लीजिए, क्योंकि इसके अंदर पैनिक में आके स्टॉक मार्केट के अंदर ज़्यादातर नुकसान होते हैं, क्योंकि ज़्यादातर नुकसान जो लोग होते हैं उन लोगों को टारगेट्स पता नहीं होते। दोस्तों मैं आपको टारगेट्स दे दे रहा हूं दोस्तों, आप टारगेट्स पे काम करिए, आपको अचीवमेंट मिलेगा। दोस्तों आज का दिन है दोस्तों eighth June Monday 2020, bank Nifty currently trade कर रहा है 21,187.35 पैसा के पास। टारगेट है दोस्तों मेरा ये ट्यूसडे के लिए नाइन्थ, कल समझिए आप जून 2020 नाइन्थ जून के लिए अपर ट्रेंड टारगेट है दोस्तों मेरा बाइंग साइड के पास। कल के दिन आपको ये मूवमेंट दिख रहा है, इधर मूवमेंट के पास गैप अप ओपनिंग भी हो गया तो आप पहला टारगेट लगा के चल सकते हैं 21,477, फाइनल टारगेट लगा के चल सकते हैं 21,565। दोस्तों मेरा डाउन ट्रेंड टारगेट है दोस्तों, इसके अंदर सेलिंग के तरफ आप पुट मैं आपको बता दिया था, पुट बाई करें तो भी आप इसके अंदर भी बाई कर सकते हैं कल के दिन इंट्राडे के अंदर। आप देखिए 21,100 के पास नीचे जाता हुआ दिखा आपको सेलिंग के तरफ, तो आप देख सकते हैं इसके अंदर 20,933, 20,857 आपका first medium and final target होंगे दोस्तों आपके लिए। इसके अंदर आप ये स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए, मैं आपको जो जो टारगेट दे रहा हूँ टारगेट को स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए, वरना आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप पेपर वर्क करिए, आपको अच्छा सा मुनाफा होगा दोस्तों। चलिए दोस्तों आज के दिन मेरे तरफ से इतना ही है, धन्यवाद। Thank you for watching my video.